आज की वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे चार बेहतरीन electric storage water heaters और ये सारे ही स्टोरेज इलेक्ट्रिक water heaters मेरे पास स्क्वायर बॉडी के अंदर मौजूद हैं। ये स्क्वायर बॉडी का डिज़ाइन जो है ना आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है, इसलिए मैंने डिसाइड करा कि मैं आपको स्क्वायर बॉडी के डिज़ाइन ही दिखाऊं। इस वीडियो के आखिर तक आप कोई ना कोई geyser तो इनमें से सेलेक्ट कर ही लोगे अपने बाथरूम यूज़ के लिए, क्योंकि ये सारे ही गीज़र्स देखने में तो बहुत ही शानदार हैं ही और ये सभी गीज़र्स के अंदर टॉप फीचर्स अवेलेबल हैं। आज की वीडियो के अंदर मैं सारे ही गीज़र्स का वाटर कनेक्शन करूंगा, इंस्टॉल करूंगा बाकायदा और आपको चलाकर दिखाऊंगा सारे ही गीज़र्स को, ताकि आपको एक बेहतर आइडिया लग जाए कि सारे गीज़र्स किस तरीके से फंक्शन करते हैं। चार पॉइंट्स पे हम लोग सारे गीज़र्स को कंपेयर करने वाले हैं, वो है डिज़ाइन और build quality, price and feature, third time to take the highest temperature और चौथा है हमारा वेट टेस्ट। वेट टेस्ट करना इसलिए ज़रूरी है ताकि हमें आइडिया लगे कि कितने अच्छा मटेरियल इसके अंदर लगाया गया है, हीटिंग एलिमेंट, टैंक वगैरह कितना हैवी ड्यूटी इसके अंदर लगाया गया है। ठीक है, तो आज की वीडियो के जो चार गीज़र्स हैं वो आपके सामने हैं और इसके नाम मैं आपको बता देता हूँ। पहला है Crompton Solarium Care, सेकंड है Havells Adonia i जो एक स्मार्ट geyser है, थर्ड जो है हमारे पास मॉर्फी रिचर्ड्स का क्यूब मॉडल है और चौथा हमारे पास हिंडवेयर कंपनी का Ondeo Pure मॉडल है। ये सारे ही गीज़र्स मेरे पास 15 लीटर की कैपेसिटी में अभी यहाँ पर अवेलेबल हैं। आपको 25 लीटर की, 10 लीटर और 6 लीटर की कैपेसिटी में भी ये गीज़र्स मिल जाएंगे। इन गीज़र्स के रिव्यू हम लोग अब शुरू करते हैं। तो हमारा डिस्कशन अब स्टार्ट हो रहा है डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करने से। इसके अंदर हम लोग सबसे पहले यहाँ पर आपको ना चारों ही गीज़र्स दिखा रहे हैं, आपके सामने हैं। आप वीडियो को पॉज कर कर भी सारे गीज़र्स को क्लोजली देख सकते हो। यहाँ पर अगर आप क्रॉम्पटन के डिज़ाइन देखोगे तो बहुत ही शानदार डिज़ाइन है। अभी नया एक यूनिक सा डिज़ाइन कंपनी ने निकाला है और आप देख सकते हो बहुत ही सुंदर सा डायल दे रखा है। उसके साथ ही hair care mode, baby mode और हाइजीन मोड भी इसमें सेट है। हैवेल्स की तरफ अगर हम नज़र डालें तो फेदर टच आपको बटन्स मिल जाएंगे, उसके साथ आपको टेम्परेचर का डिस्प्ले और यहाँ पर साइड में जो है आपको एलईडी का डिस्प्ले मिल जाएगा। उसके साथ ही यहाँ पे हिंडवेयर में तो नॉर्मल नॉब आएगा आपका और कोई temperature display वगैरह नहीं आएगा। मॉर्फी रिचर्ड्स का डिजाइन बहुत ही लाजवाब है और temperature display भी बहुत ही बेहतरीन दे रखा है। अगर कंपोनेंट्स की बात कर लें तो क्रॉम्पटन के साथ आपको पाइप्स मिल जाएगी, उसका जो आपको वॉल्व मिलेगा सेफ्टी वॉल्व, उसको थोड़ा और बेटर क्वालिटी का हो सकता था। बाकी ऑल इन ऑल यहाँ पर आपको एक स्मार्ट सॉकेट भी मिल जाएगा जिससे आप रिमोटली अपने geyser को कहीं से भी कंट्रोल कर सकते हो माई क्रॉम्पटन ऐप से। हैवेल्स के अंदर भी आपको पाइप मिल जाता है, सेफ्टी प्लग मिल जाता है। सबसे खास बात, किसी भी तरह की करंट लीकेज से आपको ये बचाता है। एक तरीके की आरसीसी भी आपको यहाँ मिलती है और नॉर्मल जो चीज़ें हैं वो आपको हिंडवेयर में भी मिल जाती है सारी। आपको पाइप हो गया, सेफ्टी वॉल ब्रास का हो गया, बाकी मैनुअल और उसका नॉर्मल प्लग की क्वालिटी वगैरह, वायर की क्वालिटी अच्छी है। मॉर्फी रिचर्ड्स में आपको जो है इंस्टॉलेशन के दौरान आपको मिलेगी पाइप, तो ये चीज़ का ध्यान रखना। तो इंस्टॉलेशन फ्री थी सारे गीजर्स के अंदर। यहाँ पर कुछ फीचर्स का कंपैरिजन अब कर लेते हैं। तो क्रॉम्पटन का जो geyser है वो बारह पाँच सौ का पड़ेगा आपको। ये ऑनलाइन प्राइस मैं लिख रहा हूँ, यहाँ पर हैवेल्स का लिख दिया, मॉर्फी रिचर्ड्स नौ हज़ार का है, हिंडवेयर आपको सस्ता पड़ेगा सात हज़ार आठ सौ का। इन सभी geyser के अंदर ना टैंक को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ ना कुछ है।
अब आप देखिए क्रॉम्पटन हेवल्स और मॉर्फी रिचर्ड्स में ग्लास लाइन दे रखा है और हिंडवेयर की अगर हम बात करें तो टाइटेनियम की कोटिंग दे रखी है, जिसकी वजह से ग्लास लाइन से भी बेटर प्रोटेक्शन ये टाइटेनियम कोटिंग कर सकती है। एट बार प्रेशर है। वारंटी की बात कर ले तो आपको ज़्यादा वारंटी मिलती है हिंडवेयर के प्रोडक्ट में और हेवल्स के अंदर। उससे नीचे की बात करें तो क्रॉम्पटन में है, फिर उससे नीचे अगर हम देखें तो मॉर्फी रिचर्ड्स में सबसे कम वारंटी यहाँ पर दे रहा है। पफ इंसुलेशन सबके अंदर मोस्टली रहता है आजकल geyser के अंदर, बट हिंडवेयर ने एक स्टेप आगे जाकर लिक्विड फोम का इस्तेमाल किया है, जहां पर डिज़ाइन को भी कॉम्पैक्ट बनाया जा सकता है, उसकी फंक्शनैलिटी भी पफ इंसुलेशन जैसी ही रहती है। पफ इंसुलेशन का बेसिकली मीनिंग यही होता है कि पानी देर तक गर्म रहता है और मैग्नीशियम एनोड रॉड दे दिए ताकि हार्ड वाटर से प्रोटेक्शन रहे टैंक का भी और हीटिंग एलिमेंट का भी। तो हार्ड वाटर की प्रॉब्लम है, चारों में से कोई भी geyser आप बाय कर सकते हो। क्रॉम्पटन के अंदर एक खास बात है कि इसको अंदर आपको एक स्मार्ट प्लग दे दिया है, सारे IoT features, voice control, wifi control, ये सारी चीज़ें आपको हेवल्स के अंदर मिल जाएगी। मॉर्फी रिचर्ड्स में आपको एक बहुत ही बेहतरीन डिजिटल डिस्प्ले मिल जाएगा टेम्परेचर का, एक्यूरेट टेम्परेचर सेट कर लीजिए आप, हेवल्स के अंदर हो गया या फिर मॉर्फी रिचर्ड्स के अंदर। इनलेट डिफ्यूजर आपको हिंडवेयर के अंदर मिलता है, जिसके अंदर पानी का जो पूरा टेम्परेचर है पूरे टैंक के अंदर इक्वल बना रहता है। इससे भी आसानी होती है नहाने में, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होती। कुछ दूसरे colour-changing LEDs और दूसरे कुछ फीचर्स आप यहाँ पर एक बार वीडियो को पॉज कर कर भी डिटेल में पढ़ सकते हो। तो इन सभी geyser को जो है ना आप ऑनलाइन बाय कर सकते हो, मैंने डिस्क्रिप्शन में बाय लिंक्स डाल दिए हैं, अच्छे प्राइस पर आप इसे ऑनलाइन बाय कर सकते हो अभी जाकर। अब मेन बात आती है, सारे गीजर्स को हमने चला कर देखा और किस geyser ने कितना समय लिया वो आपके सामने यहाँ पर अभी मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले यहाँ पर देखिए क्रॉम्पटन के geyser के अंदर हमने पानी का कनेक्शन कर दिया, इंस्टॉल कर दिया है और वीडियो को डाल दिया है 50 गुना की स्पीड पर। हमारे टेस्ट के मुताबिक 30 डिग्री से 72 डिग्री तक पानी को पहुंचने में लगा 21 मिनट्स का समय, जो बहुत ही डिसेंट समय था, क्योंकि ये सारे गीजर्स जो है ना मेरे पास 2000 वॉट के अंदर है और 5 स्टार रेटिंग के अंदर है सारे गीजर्स। तो उस हिसाब से हीटिंग जो है जल्दी होनी चाहिए इसके अंदर, जो कि क्रॉम्पटन के अंदर दिखती भी है। जैसे जैसे मैं और बात करता जा रहा हूँ, मैं आपको बता दूं इन सभी गीजर्स को आप अच्छे प्राइस पर ऑनलाइन खरीद सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने बाय लिंक्स डाल दिए हैं, वहां से जाकर और डिटेल्स लीजिए और इसे आप बाय कर सकते हो। हेवल्स में देखिए ये जो सारे कॉर्नर्स के ऊपर ये जो एलईडी लाइट्स दे रखी हैं, जो बहुत ही सूदिंग तरीके से चेंज होती रहती है जैसे टेम्परेचर बढ़ता है, तो ये बहुत ही अच्छी लगती है मुझे पर्सनली। अभी जो पानी का टेम्परेचर था इस समय थोड़ा सा ज़्यादा था जब हमने हेवल्स को इंस्टॉल करा। इस तरीके से आप टच से कोई भी टेम्परेचर डाल सकते हो। इसके अंदर डिजिटल डिस्प्ले बहुत ही अच्छा है, आप इसके अंदर मोबाइल ऐप से कंट्रोल कर सकते हो। वो सारा आपको एक सेपरेट वीडियो में मिल जाएगा। हमने इस geyser का सेपरेट एक रिव्यू कर रखा है, वो आप जाके देखिए अगर आपको इसके सारे स्मार्ट फीचर्स के बारे में जानना है। हेवल्स ने थोड़ा सा ज़्यादा समय लिया क्योंकि ये 39 डिग्री से शुरुआत करा और 75 डिग्री तक जाने में इसको जो है 21 मिनट्स का टाइम लगा।
एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप नोएडा में हो, आसपास हो, तो हमारे शोरूम को भी विजिट कर सकते हो। मैंने डिटेल सारी डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। यहाँ पर मॉर्फी रिचर्ड्स का अगर हम बात कर लें तो 30 डिग्री टू 62 डिग्री सबसे पहले हम लोग ले गए। और यहाँ पर देखिए बड़ा क्लियर सा डिजिटल डिस्प्ले है, साथ में कुछ इंडिकेटर्स भी दे रखे हैं, तो बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। सबसे पहली बात इस geyser का, नया geyser है, 2022 का ही मॉडल है। यहाँ पर भी वीडियो को हमने 50 गुना की स्पीड पे कर दिया था। इसका जो हाईएस्ट टेम्परेचर है वो 72 डिग्री तक यहाँ पर जा सकता है। 30 डिग्री से लेकर 72 डिग्री तक इस geyser ने 22 मिनट्स का टाइम लिया, ठीक है। इन गीजर्स के बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो मैंने इसके ना डिस्क्रिप्शन में लिंक्स डाल दिए हैं, वहां से जाकर आप उसे ओपन करिए, उसके बारे में थोड़ी सी और जानकारी ले लीजिए। आप हमेशा हमारे एफर्ट्स को सपोर्ट कर सकते हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर और इस वीडियो को लाइक कर कर। अब यहाँ पर हिंडवेयर का मेरे पास Ondeo Pure मॉडल है, ये भी देखने में लाजवाब है और मुझे बहुत ही पर्सनली हैरानी हुई क्योंकि ये वाला जो geyser है ना बहुत ही स्लीक मॉडल है, कॉम्पैक्ट मॉडल है। जितने भी तीन geyser अभी तक मैंने आपको दिखाए उनके मुकाबले कह लो 10-15 फीसदी जो है ना ये छोटा है साइज़ के अंदर, है कैपेसिटी उतनी, क्योंकि इसके अंदर पफ इंसुलेशन की जगह लिक्विड फोम का इस्तेमाल किया गया है और उसके साथ जो है यहाँ पर ग्लास लाइन की जगह यहाँ पे टाइटेनियम कोटिंग का इस्तेमाल करा है, जिसकी वजह से इसे और कॉम्पैक्ट बनाया जा सका। अगर मैं इसके हाईएस्ट टेम्परेचर जो है 75 डिग्रीज का और 26 डिग्री से हमने इसकी स्टार्टिंग करी थी उसकी बात करूँ तो इस geyser ने जो लिया करीबन 26 मिनट का समय लिया। तो वो भी अगर हम बात करें तो सारे ही गीजर्स का लगभग लगभग टाइम उतना ही है, एक आध मिनट ऊपर नीचे है। अब फाइनली हमने सबका वेट टेस्ट करा, इससे हमें ये आइडिया लग जाता है वेट के कंपैरिजन से कि इसके अंदर जो कंपोनेंट्स लगाए गए हैं, टैंक लगाया गया है, हीटिंग एलिमेंट लगाया है, जो कंपोनेंट्स इसके अंदर लगाए गए हैं वो कितने हैवी ड्यूटी हैं, उससे थोड़ा सा आइडिया लगता है कि हार्ड वाटर कंडीशन में geyser कितना अच्छा परफॉर्म करेगा और कितने सालों तक बहुत ही अच्छे तरीके से चलता रहेगा। तो ये सारे ही टॉप फीचर्स इन सारे गीजर्स में मौजूद हैं। हिंडवेयर बहुत ही आपको अच्छी डील मिल जाती है कम प्राइस के अंदर, काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं। उसके साथ अगर आप एक स्मार्ट geyser के साथ जाना चाहते हो तो Havells Adonia i बहुत अच्छा हो सकता है। कुछ नए मॉडल्स, बड़े सुंदर मॉडल्स, अच्छे फीचर्स के साथ जो यहाँ पर आपको दिखाए मैंने वो था मॉर्फी रिचर्ड्स का क्यूब और साथ ही जो Crompton Solarium Care अभी नया मॉडल आया है। तो इन सभी गीजर्स के जो है बाय लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, वहाँ से जाकर आप लोग देख सकते हो। आपको कौन सा पसंद आए वो आप ऑनलाइन बाय कर सकते हो एक अच्छे प्राइस के ऊपर। कोई भी आपका क्वेश्चन है मन में आप कॉमेंट्स में पूछिए। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Bye and take care.